अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दवाएं प्रियों दोस्तों इस वीडियो में जवाहरलाल नहरु का जीवन पढ़िए जवाहरलाल नहरु का जन्म 14 नौमबर 1889 को ब्रिटिस भारत इलाबाद में हुआ था इलाबाद जो उत्तर प्रदेश में पढ़ता है इनके पीता का नाम मोतिलाल नहरु जो एक धनी बैरिश्टर्थ और कस्मीरी पंडित समदाय से थे सतंता संग्राम के दोरान भारती राष्टी कांग्रेश के दो बार अध्यच भी इनको चुना गया था इनकी माता का नाम स्वरूपारानी 1889 सर से जो 1931 तक रही जो लाहौर में बसे एक प्रसिद कस्मीरी प्रामर परिवार से थी इस समय पाकिस्तान में पड़ता है मोतिलाल की दूसरी पत्नी स्वरूपारानी थी इनकी पहली पत्नी प्रसव के दवरान मित्थ हो गई थी जवाहरलाल तीन बच्चों में सबसे बड़े थे जिन में बाकी दो लड़किया थे इनकी बड़ी बहन बिजया लच्मी पंडित बाद में सन्युक्तराष्ट महासवा की पहली महिला अध्यच बनाया गया और दूसरी छोटी बहन कृष्णा हठी सिंग एक उल्येखनी लेखिका थी इनोंने अपने परिवार से संबंधित कई पुस्तक ही लिखी थी अपनी प्रारंभी सिच्छा अपने घर पर निजी सिच्छकों से पंडित जवाहरला नहरू ने प्राप्त की पंद्रा साल की उन्र में वे इगलेंड चली गए और हैरों में दो साल रहने के बाद उन्होंने कैम्ब्रिज बिस्विद्याले में अपना नाम लिखाया जहां प्राक्रतिक बिज्ञान में असना तक की डिगरी प्राप्त की और 1912 में भारत लाउटने के बाद सीधे राजनी से जुड़ गए इसके बाद इनकी शादी कमला नहरू के श्राथ 1911 में हो गई इन्होंने भारत लाउटने के बाद नहरू सबसे पहले वकील की रूप में अस्दापित होने का प्रियास के लेकिन इन्होंने अपने पीता के बिवरीत इस पेसे में कोई अच्छी रूच नहीं दिखाई और उन्हें वकालत और वकीलों के साथ दोनों ही नापसंद था 1926 से 1928 तक जवाहरलाल नहरू ने अखिल भारती कांगरेश शमीत के महासची के रूप में इन्होंने सेवा की 1928 से 1929 में कांगरेश के वार सिक्षत्र का अधिवेशन मोतिला नहरू के अधिश्ता में किया गया नहरू ने कांगरेश के अध्यच्च पत के लिए 1936 और 37 में दो बार हिने चुना गया उन्हें 1942 में भारत छोड़वा अंदोलन के दवरान गिर्पतारी भी की गई और 1945 में इनको वहां से रिहा कर दिया गया 1947 में भारत और पाकिस्तान की आजादी के समय उन्होंने अंगरेशी सरकार के साथ हुई वारताओं में महत्पूर्ण भूमिका निभाई सन 1947 में भारत को आजादी मिलने के बाद जब भावी प्रधान मंत्री के लिए कांगरेश में मद्दान हुआ उटिंग हुई तो सरदार पटेल को सरवाधिक मत मिले उसके बाद आचार क्रिपलानी को दूसरे नमबर पर मिले सरवाधिक मत लेकिन गाधी जी के कहने पर सरदार पटेल और आचार क्रिपलानी ने अपना नाम वापस ले लिया जवाहरला नहरु को परधान मंत्री 1947 में बनाए गया ऎलविए स्वतंद भारत के पहले परधान मंत्री बनाए गए जवाहला नहरु ने जेसी बरोज टीटो और अब्दुल गमाल नासिर के साथ मिलकर एशिया और अफिरिका में उपनी विश्वात के खात्मे के लिए ये गुट निर्पेच आंदोलन की रहना की वाकोरिया युद्धकांत करनिस सेज नहार विवास सुल जाने और कांगो शमजहोते को मूर्थ रूप देने जैसे अंतर राष्टी शमस्याओं के शमधान में मध्यस्त की भूमका में रहे पस्चिंबालिन आश्टिया और लावोस जैसे कई अन्यविस फोटक मुद्दे इनके शमाधान के पर्दे के पीछे रहा कर भी उनका महत्पूर्ण युगदान रहा इन्हें वर्स 1955 में भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया लेकिन महरू पाकिस्तान और चीन के साथ भारत के संबंधों में सुधार नहीं कर पाए पाकिस्तान के साथ एक सम्झावते पहुजने में कंकस्मीर मुद्दा और चीन के साथ मिर्ता में सीमा विबात रास्ते पर पत्थर सावित हुआ पंडिक जवाहलाल नहरु ने चीन की तरफ मिर्ता का हाथ भी बढ़ाया लेकिन वन्यश्व पासन में चीन ने धोके से आक्रमानिक कर दिया नहरु के लिए यह बहुत बाज़ड का था और सायद इनकी मौश इसी के कारण हुई 27 मई 1964 को जवाहलाल नहरु को दिल का तवरा पढ़ने के कारण इनकी मौश ओ गई देश बर में जवाहलाल नहरु का चन्द 14 नॉमबर बाल दिवस के रुप में मनाया जाता है नहरु बच्चों से बेहत प्यार करते थे और यही कारण था कि प्यार करने के कारण है चाचा नहरु गुलाया जाता था इंद्रा गाधि को कालपनिक पत्र में लिखने के बहाने उन्हें बिस्वितिहास का ध्याय दर अध्याय लिख डला यह पत्रवास्तों में कभी भेजे नहीं गए लेकिन इससे बिस्वितिहास की जलक जैसा सहज संप्रेश तथा सूप संबध गरंत सहजी तयार हो गया भारत के खोई डिश कपड़ी आफ इंडिया ने लोग प्रीता के अलग प्रतिमान रचे जिस पर आधारी भारत एक खोई नाम से एक उत्तम धारवाही का भी निर्मार हुआ उनकी आत्मकथा मेरी कहानी इन आटो बायोग्राफिय के बारे में सुप्रसीद बिद्वान डाक्टर सरपली राधा कृष्णन का मानना है कि उनकी आत्मकथा जैसे आत्मकरुनाया नैतिक सरेष्टा को जरा भी प्रमारित करेने की चेष्टा किये बिना उनकी जीवन और स अंगर्स की कहानी बयान की गई हमारी यूग की सबसेदी को लेखनी पुस्तकों में से एक पुस्तक है अगर हमारी यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो लाइक सेयर जरूर करें